अब एलोपैथी डॉक्टर्स अपने नाम से पहले डॉक्टर की बजाय medical डॉक्टर लिखेंगे। इसके बारे में NMC ने ड्राफ्ट तैयार कर लिया है। तो आइए लेते हैं इस ड्राफ्ट के बारे में जानकारी। जय हिंद। मैं Harsahay Chopra आपका अपने YouTube channel Chopra education पर हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, NMC ने 23 मई 22 को एक ड्राफ्ट पब्लिक किया है, जिसका नाम national medical commission registered medical practitioner regulation 2022 रखा गया है। ये ड्राफ्ट अभी पब्लिक कमेंट्स के लिए रखा गया है। इसमें 22 जून 22 तक कोई भी अपने comments E R B dot ethics at N M C dot O R G dot in पर मेल कर सकते हैं। ये अभी ड्राफ्ट है। इसके बाद ये N M C R M P regulation two zero two two के नाम से रूल बन जाएगा। 104 पेजेज के इस ड्राफ्ट में आरएमपी के बारे में काफ़ी सारे रूल्स लिखे गए हैं। इसमें एक रूल ये भी है कि केवल वही रजिस्टर्ड medical प्रैक्टिशनर अपने नाम से पहले medical डॉक्टर लिख सकते हैं जो NMC एक्ट 2019 के अंडर रजिस्टर्ड हैं। जो डॉक्टर सेल्फ एम्प्लॉय हैं, यानी कि जो private हॉस्पिटल में प्रैक्टिस कर रहे हैं या जिन्होंने अपना क्लिनिक इस्टेब्लिश कर रखा है, वो NMC के ईएमआरबी द्वारा दी गई यूनिक registration आईडी पेशेंट के प्रिस्क्रिप्शन सर्टिफिकेट और मनी रिसिप्ट पर लिखेंगे। जो एम्प्लॉयड डॉक्टर हैं, वो सील पर, जो सील होती है, मोहर लगाते हैं वो अपने नाम से नीचे, उस पर यूनिक registration नंबर लिखेंगे और सिग्नेचर के नीचे ये सील लगाएंगे। इसमें प्रिस्क्रिप्शन के लिए भी गाइडलाइन लिखे हैं और भी काफ़ी सारे रूल हैं। हम यहाँ पर तो सभी रूल्स के बारे में यहाँ डिस्कस नहीं कर सकते, मगर सभी नीट एस्पिरेंट के पेरेंट्स, क्योंकि अभी नीट एस्पिरेंट्स को तो इसके बारे में पढ़ने के लिए समय ही नहीं है, वो अपनी तैयारी कर रहे हैं, सेवनटीन्थ जुलाई को एग्जाम है उनका। तो नीट एस्पिरेंट्स के पेरेंट्स और जो अभी स्टूडेंट mbbs की स्टडी कर रहे हैं, वो इस ड्राफ्ट को पूरी तरह से रीड करें और इसके बारे में अपने कमेंट्स NMC को मेल करें, ताकि जो चैप्टर्स डॉक्टर्स के फेवर में नहीं है उसमें संशोधन के लिए NMC द्वारा विचार किया जा सके। इसके बाद ये ड्राफ्ट रूल्स बन जाएगा। तो ये जानकारी थी NMC के ड्राफ्ट के बारे में, जो अभी NMC आरएमपी रेगुलेशन 2022 बनने जा रहा है। NMC द्वारा समय समय पर medical के रिगार्डिंग रूल बनाए जाते हैं और उनके बारे में हम समय समय पर आपको जानकारी देते हैं। तो ये इसी रूल्स के बारे में जानकारी थी। मिलेंगे नई अपडेट्स के बारे में नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।